तो दोस्तों, इस टाइम बहुत सारे एंड्रॉयड यूजर्स के साथ एक कॉमन प्रॉब्लम आ रही है। उनके मोबाइल फोन में Bluetooth On nahi ho raha hai. जैसे ही वो अपने Bluetooth को ऑन करने जा रहे हैं तो उनका यहाँ पर Bluetooth on nahi ho raha hai. तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आपके मोबाइल फोन का Bluetooth भी On nahi ho raha hai तो आज की इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ के साथ अपनी आंखों के सामने अपने मोबाइल फोन में Bluetooth की इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूँ। तो चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का फोन क्यों ना हो, Samsung, Realme, Oppo, Vivo, Tecno, Infinix या मोटोरोला का फोन क्यों ना हो, तो अगर आपके मोबाइल फोन में भी Bluetooth on nahi ho raha hai तो आज की इस वीडियो में आपको तीन ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं, जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो तीनों सेटिंग आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। ये आगे हम मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि मोस्ट हेल्पफुल वीडियो आपके लिए होने वाली है। तो यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फोन में सबसे पहले सेटिंग करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, वाईफाई का, मोबाइल नेटवर्क, Bluetooth का, वॉलपेपर का, साउंड एंड वाइब्रेशन करना चाहिए, बैटरी का, एडिशनल सेटिंग का, अबाउट डिवाइस का। तो आपको सेटिंग के टॉप कॉर्नर पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, RESET, आपको रीसेट लिख के सर्च कर देना होगा। तो ध्यान रहे यहाँ पर आपने अपने मोबाइल फोन को रीसेट नहीं मारना है। तो जैसे ही आप रीसेट लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पांच छह ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन आ रहा होगा रीसेट ऑल सेटिंग। तो यहाँ पर मुझे रीसेट ऑल सेटिंग आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रीसेट सेटिंग आए, तो reset setting, reset all setting एक ही चीज, आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। आपको तीसरे ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। तो आपको पहला भी नहीं, दूसरा ऑप्शन रीसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो भी आपने अपने मोबाइल फोन में सिक्योरिटी पैटर्न रखा होगा सिक्योरिटी पैटर्न को लगा देना है। तो जैसे ही आप लगा देंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में रीसेट सेटिंग पर क्लिक करने के बाद अगेन और एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए आपके मोबाइल फोन की सेटिंग रीसेट हो रही है। बाकी आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा, आपके बता रहा है system setting have been reset. तो जैसे ही आपके मोबाइल फोन की सिस्टम सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो आपको यहाँ से बैक आ जाना है मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। तो ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, तो ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद दोबारा से सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो अगेन सेटिंग का कुछ वैसा ही इंटरफेस निकल के आएगा। अब यहाँ पर आपके सामने सेम वही ऑप्शन आएंगे, तो आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार के नीचे ऐप्स का आइकन। तो यहाँ पर मुझे ऐप्स का आइकन आ रहा है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन में नीचे चल के कहीं पर आ रहा होगा मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन देखने को मिल रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी ऐप्स को निकालेंगे तो आपके मोबाइल फोन की इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रॉल करना है, आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग नाम के ऑप्शन को ढूंढ के निकालना है। तो कहाँ गया सेटिंग नाम का ऑप्शन, जैसे यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा कहाँ गया सेटिंग, तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैं स्क्रॉल करूंगा ये आ गया स्क्रीनशॉट के नीचे सेटिंग। तो आपको सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स के आइकन पर क्लिक करेंगे तो सेटिंग का कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, open force stop, disable, manage notification, permission, data use.
स्टोरेज यूजेज। तो आपको स्टोरेज यूजेज के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको बॉटम में रेड कलर में क्लियर कैच के आइकन पर क्लिक करने के बाद एक स्टेप बैक करना है। तो जैसे ही आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको टॉप करना पर सेंटर में फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद अगेन आपको बॉटम में फोर स्टॉप करना है। तो आप बैक मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो ये आ गई सेटिंग नंबर सेकंड। अब आपको अपने मोबाइल फोन में लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी होगी। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद जो भी ऑन ऑफ वाला बटन है इसको लॉन्ग प्रेस करना होगा। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, पावर ऑफ का, रिस्टार्ट का। दोस्तों यहाँ पर मुझे रिस्टार्ट का आइकन आ रहा है, हो सकता है आपके मोबाइल फोन में रिबूट का आइकन आए, तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। लास्ट सेटिंग आपको ये करनी है, आपको अपने मोबाइल फोन को लास्ट पर एटलीस्ट एक बार रिस्टार्ट या रिबूट मार देना है। तो दोस्तों रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा। डेटा आपके मोबाइल फोन में तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन को फॉरवर्ड लगाते हैं, अदरवाइज रिस्टार्ट या रिबूट मारने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। तो जैसे ही आप रिस्टार्ट या रिबूट मारने के बाद आपका फोन ओपन होकर आ जाएगा। अब हम चेक करने वाले कि हमारे मोबाइल फोन में Bluetooth ऑन की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई, उसको चेक करने के लिए जैसे हम यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, देखिए यहाँ पर मैंने Bluetooth को क्लिक किया। जैसे Bluetooth को मैंने क्लिक किया, देखिए आपके सामने लाइव प्रूफ के साथ हमारा Bluetooth ऊपर ऑन हो चुका। तो दोस्तों कुछ इन तीन सेटिंग की मदद से आप भी अपने Bluetooth ऑन ना होने की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.